Hi guys, Rupali's Indian kitchen में आपका स्वागत है। आज की हमारी रेसिपी है अमृतसरी चूर चूर नान। अक्सर हम चूर चूर नान बड़े बड़े रेस्टोरेंट या ढाबे या ठेले पर खाते हैं, लेकिन आज हम घर पर ही गेहूं के आटे से होटल जैसे एकदम क्रिस्पी चूर चूर नान सभी टिप्स और ट्रिक्स के साथ देखने वाले हैं। अक्सर ढाबे पर नान बड़े से तंदूर में बनाया जाता है, लेकिन घर में तो तंदूर होते नहीं है, तो इसे बिना तंदूर तवे पर कैसे बनाते हैं, वो भी बिना ईस्ट, विदाउट ओवन और बिना बेकिंग सोडा के। ये देखिए फ्रेंड्स, आज के हमारे नान एकदम ढाबे जैसे क्रिस्पी बने हैं। आज हम वही देखने वाले हैं कि कम मेहनत में इसे कैसे बनाते हैं। आज नान हम गेहूं के आटे से बनाने वाले हैं, इसलिए दो कप आटा ले लेंगे और हाफ कप maida डालेंगे। गेहूं का आटा ग्राम में 250 ग्राम है और मैंने जिस कप से मेजर किया है वो मेरा 200 एम एल का है और maida जो लिया है वो हाफ कप है, वो ग्राम में 75 ग्राम है। कुल मिलाकर पूरा आटा 325 ग्राम लिया है। नान को थोड़ा सा फूला फूला बनाने के लिए डाल देंगे वन टीस्पून baking powder और powder sugar ली है वन टीस्पून। अब हम टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। मैदे का नान तो सभी बना लेते हैं, लेकिन आटे का बनाते वक्त हमें खास बातों का ध्यान रखना होता है, जैसे कि मोइन के बारे में। मोइन के लिए आप ऑयल या घी दोनों यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे घी का यूज़ किया है। घी को मैंने थोड़ा सा मेल्ट कर लिया है और यहाँ पे मैंने घी पाँच टीस्पून डाला है। पाँच टीस्पून यानी तीन टेबल स्पून, यानी एक कप आटे के लिए एक टेबल स्पून घी। अब हम मोइन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे आटे में हमारा मोइन अच्छे से लग जाए। आटे को मिक्स करते करते आटा थोड़ा सा क्रमली हो चुका है, लेकिन मुझे थोड़ा सा मोइन कम लग रहा है, इसीलिए दो टीस्पून और मोइन डाल देंगे। मोइन डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। पूरे आटे में मोइन लगा है या नहीं ये चेक करने के लिए हम मुट्ठी में आटा ले लेंगे और इसे हल्का सा प्रेस करके देखेंगे। इसकी मुट्ठी तो बन रही है और उंगली दबाते ही टूट रही है, इसका मतलब है हमारा मोइन अच्छे से लग चुका है। ऐसा ही मोइन हमें चाहिए। अब इसमें तीन टेबलस्पून दही डाल देना है, इसे थोड़ा सा फेंट लेंगे। और ध्यान रखें कि दही हल्का खट्टा होना चाहिए, ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। कढ़ी के लिए जो दही यूज़ करते हैं ना, वो बिल्कुल यूज़ ना करें। और हाँ, आप अगर बेकिंग सोडा यूज़ कर रहे हैं तो खट्टा दही बिल्कुल यूज़ ना करें, एकदम फ्रेश दही यूज़ करें। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए मीडियम सॉफ्ट dough लगाएंगे। पानी मैंने कितना यूज़ किया है वो बाद में बताऊंगी। आटा हमें एकदम पूरी के जैसा टाइट भी नहीं लगाना है और रोटी के जैसा पतला भी नहीं लगाना है, रोटी से थोड़ा सा टाइट लगाना है। और एक बात का ध्यान रखें कि गेहूं का आटा हमें एकदम महीन बारीक वाला चाहिए। पंजीरी या हलवा या बाटी के लिए जो लगता है ना थोड़ा दरदरा वाला आटा, वो बिल्कुल नहीं यूज़ करना है, एकदम महीन वाला आटा लेना है। बातों बातों में हमारा आटा बनकर तैयार है। इसे थोड़ा और मसलते हुए चिकना कर लेंगे।
और आप देख सकते हैं कि ये परफेक्ट सॉफ्ट बनकर तैयार है। आटे की ऐसी कंसिस्टेंसी रखने से ऊपर से नान फटेंगे नहीं और एकदम परफेक्ट बनेंगे। dough बनाने के लिए मैंने एक कप पानी लिया था, उसमें से थोड़ा सा पानी मेरा बचा हुआ है। गेहूं के आटे की क्वालिटी अलग-अलग होती है, उसके कारण पानी कम ज़्यादा लग सकता है। जो कि हम गेहूं के आटे के नान बना रहे हैं, इसलिए सारे टिप्स आप ध्यान से सुनिए और उसी तरीके से बनाइए, आपके नान एकदम सही बनेंगे। बस थोड़ा सा कलर का फ़र्क रहेगा क्योंकि हम आटे के नान बनाने वाले हैं, लेकिन स्वाद में वो उतने ही टेस्टी बनेंगे। वन टीस्पून घी डालकर इसे अच्छे से सॉफ्ट कर लेंगे और ये मैंने कर लिया। अब हम इसे एक घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम नान के अंदर के stuffing बना लेते हैं। तीन medium size के आलू को उबाल के कद्दूकस कर लिया है। ध्यान रखें कि आलू ठंडे होने चाहिए, गर्म ना हो, और उबालते वक्त ध्यान रखें कि उनको ओवर कुक बिल्कुल नहीं करना है। आलू उबालने के लिए सिर्फ एक दो ही सीटी निकालें। और ग्रेट करके पनीर लिया है सौ ग्राम। ये कप से अगर नापेंगे तो हाफ कप है। और एक medium size का ओनियन बारीक काट के लिया है, ये कप से अगर नापा जाए तो हाफ कप है। ओनियन के बारे में ध्यान रखना है कि एकदम बारीक होना चाहिए, मोटे पीसेस बिल्कुल ना हो। ये चॉपर से बारीक किया है। मोटे पीसेस की वजह से नान ऊपर से फटने लगता है। बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली है वन टेबल स्पून। आप मिर्ची को काट भी सकते हैं, नहीं तो थोड़ा सा कूट के भी ले सकते हैं। नान में थोड़ा सा कलर आने के लिए डाल देंगे वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर। अब बारी है मसाले डालने की। थोड़ा सा खट्टापन आने के लिए डाल देंगे वन टीस्पून amchur powder. आपके पास अगर amchur powder नहीं है तो चाट मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। अब बारी है तीखे मसालों की। वन टीस्पून garam masala डाल दिया है। One teaspoon red chilli powder. Red chilli powder आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और वन टीस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून dhania powder, नहीं तो क्रश किया हुआ धनिया भी डाल सकते हैं। और डाल दिया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है। मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से और ये हमारी नान की stuffing तैयार है। अमृतसरी चूर चूर नान एक स्पेशल हरी चटनी के साथ सर्व किया जाता है, वही हम देखेंगे। डाल दिए हाफ कप पुदीना के पत्ते और हाफ कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया। चटनी थोड़ी सी तीखी रहती है, इसलिए डाल देंगे तीन ग्रीन चिलीज। ये चटनी थोड़ी सी खट्टी रहती है, इसलिए डाल दी है थोड़ी सी इमली। चार पांच लहसुन की कलियां डाल देंगे। अगर अदरक पसंद है तो थोड़ा सा अदरक डालें। थोड़ा सा मीठा स्वाद लाने के लिए डाल देंगे गुड़ और दो टेबलस्पून बारीक कटा हुआ प्याज।
स्वाद के लिए थोड़ा सा नमक डाल दिया है। ऐसे तो मसाले पीसेंगे नहीं, इसीलिए थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी तीन टेबलस्पून डाला है। महीन पेस्ट बनकर तैयार है। अब हम डाल देंगे वन टीस्पून चाट मसाला और वन टीस्पून बारीक कटी हुई प्याज। मिला देंगे इसे और हमारी खट्टी मीठी और थोड़ी सी स्पाइसी चटनी तैयार है। लगभग एक घंटे के बाद आटे को देख लेंगे और हमारा आटा देखिए कितना सॉफ्ट बना है। ये हाथ में बिल्कुल चिपक नहीं रहा है। इसका मतलब है कि हमारा आटा परफेक्ट बना है। यहाँ पे आप ध्यान रखिए कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण स्टेप है। इसे हमें मसलते हुए चिकना बना लेना है। इसे बिल्कुल भी स्किप ना करें। चिकना करने के बाद इसे तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। दो पार्ट को हटा देंगे और एक पार्ट लेकर इसको मसलते हुए इसकी अच्छे से लोई बना लेंगे। इसकी साइज़ कम से कम एक एप्पल रहता है ना, मीडियम वाला, उसके बराबर होगी। ऊपर से थोड़ा सा maida डस्ट करके इसकी पतली रोटी बेल लेनी है। मैंने रोटी बना ली है और आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, रोटी के जैसा ही पतला है। नान में बहुत सारी लेयर आने के लिए इस पर घी लगा देना है। ध्यान रखें कि घी सभी जगह पे लग जाना चाहिए। घी हमारा लग चुका है। अब हम ऊपर से थोड़ा सा maida डस्ट कर लेंगे। इससे क्या होगा कि नान की जो लेयर बनेगी वो एकदम खिली खिली बनेगी। अब इसे एक साइड से उठाते हुए एकदम टाइट रोल बना लेना है। ये एकदम टाइट होना चाहिए, लूज बिल्कुल ना हो। नान बनाते वक्त ध्यान रखना है कि आटे का एकदम परफेक्ट मेजरमेंट होना चाहिए। इंग्रेडिएंट जो डाले वो एकदम सही से डाले और आटे में जो मोइन लगे वो एकदम सही से लग जाए। दही जो यूज़ करे वो एकदम फ्रेश दही ले और हमें dough जो बनाना है वो एकदम सेमी सॉफ्ट बनाना है और dough को रेस्ट करना कराना बहुत ही ज़रूरी है। रोल बनने के बाद इसे तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। इसकी परतें आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट बनी है। अब इसे अंदर के साइड में टक करते हुए इसकी एक छोटी सी कटोरी बना लेंगे। ध्यान रखें कि जो कटोरी बनाए वो थोड़ी सी मोटी ही बनाए, एकदम पतली ना बनाए। मान लीजिए कि इसकी थिकनेस पॉइंट फाइव की हो, ऊपर से थोड़ा सा घी लगा के इस पर थोड़ा सा आटा छिड़क लेंगे। stuffing का छोटा सा बॉल लेके ऊपर से maida छिड़क देंगे और इसकी एजेस उठाते हुए इसे अच्छे से पैक कर देंगे। ध्यान रखें कि stuffing उतनी ही ले जितनी आप हैंडल कर सकते हो। और ये भी ध्यान रखें कि इसे ऊपर से अच्छे से पैक कर देना है ताकि नान बनाते वक्त ये बिल्कुल भी फटे ना। नान की stuffing भरकर तैयार है। अब इसे ऊपर से थोड़ा सा घी लगा देंगे और ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। उंगलियों से इसे प्रेस करते हुए अच्छे से स्प्रेड कर देना है। मान के चलिए कि इसकी थिकनेस होगी पॉइंट एट। यहाँ पे मैं बेलन वगैरह बिल्कुल यूज़ नहीं करना है। आज के नान हम तवे पर बनाने वाले हैं, इसीलिए इसे हाथ पर उठाते हुए दूसरी साइड से पानी लगा देंगे ताकि ये तवे पर अच्छे से चिपक जाए। तवा हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है, इसे उंगलियों से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। इसके फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है।
थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं कि ये कैसे फूल चुका है। अब बारी है इसे सेकने की। सेकने का इसका अलग ही तरीका है। तवे को हाथ से उठाते हुए हमें इसे डायरेक्ट फ्लेम पे सेक लेना है। आप देख सकते हैं इसे थोड़ा सा ऊपर से ही सेकना है ताकि इसके ऊपर जो लगाया हुआ है हरा धनिया वो बिल्कुल भी जले ना। अब सभी साइड से तवे को घुमाते हुए इसे अच्छे से सेक लेंगे। नान को सेकते वक्त आप इसे एकदम आराम से सेकें। हमें नान को तब तक सेकना है जब तक इसके ऊपर गोल्डन ब्राउन स्पॉट ना आ जाए। और आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर हल्के हल्के गोल्डन ब्राउन स्पॉट आ रहे हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, आज के हमारी अमृतसरी चूर चूर नान एकदम परफेक्ट बनकर तैयार है। अगर आपको लग रहा है कि नान थोड़ी सी कम सेकी गई है तो आप इस तरीके से भी नान को थोड़ा-थोड़ा सेक सकते हैं। ये दोनों साइड से अच्छे से सिक चुकी है और आज के हमारी अमृतसरी चूर चूर नान परफेक्ट टिप्स के साथ बनकर तैयार है। अब हमें इसके ऊपर ढेर सारा बटर लगा देना है। अब इसे हाथ में उठाते हुए इसे थोड़ा सा चूर लेंगे। देखिए दोस्तों, बने हैं ना एकदम परफेक्ट अमृतसरी चूर चूर नान, एकदम ढाबे जैसे, वो भी बिना तंदूर बिना ओवन, एकदम तवे पर परफेक्ट। इसे मैंने सर्व किया है दही और चटनी के साथ। चटनी थोड़ी सी खट्टी मीठी और स्पाइसी है। आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे हो तो प्लीज़ एक लाइक करें और रेसिपी को दोस्तों में शेयर करें। आपकी एक लाइक से हमें खुशी मिलती है। और हाँ दोस्तों, आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ये बिल्कुल फ्री है। आगे हम और एक रेसिपी के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।